इसको कडि से कडि सजा देए उसको कोई पोलनी का हक नहीं है हमारी नभी के लिए अच्छा लगेगा हमको नमस्कार असलाब अलेकूम मैं हूँ अब्दुल समशेट आप देख रहें 24 Yes News आईए देखते हैं मुंबई समयत देश की तमाम खबरे हलो फ्रेंड्स मैं हूँ अबदुल समयत सिक आप देख रहे हैं 24 Yes News आज मैं आया हूँ Star Angel Foundation के चीप साहिस्ता लकरावाले जी के आपिस में जो मालवनी मलाड वेस्ट में है आज हम उनसे बात करेंगे मुहम्मद पैगंबर सल्लेला विसलम के सान में नुपूर सर्मा ने जो गुस्ताकी किया है जो बीजेपी की परवक्ता थी उनको लिलंबित किया है बीजेपी ने हिंदुस्तान के परती बाहर मुलकों में भी गुस्ता पाया जा रहा है कि नभी किसान में एक औरत ने जो आपकी परवक्ता है बीजेपी कि उसने गुस्ता की किया और अब तक उस पे कोई कारोवाई नहीं हुए तो हम बात करेंगे मेडम साइस्ता लक्रावाले जी से जो इस मुद्दे पर बात करने वाली है नुपूर सर्मा जो गुस्ता के रसूल है तो आईए हम उनसे बात करते हैं मेडम साइस्ता लक्रावाले जी से मेडम स्वागते 24 येस नूज में शुक्रियां आज मैं फिर से आपका सामना कर रहा हूँ जी मेडम बीजेपी की परवक्ता नुपूर सर्मा ने मुहम्मद नभी के बारे में जो गोस्ता का अलफाज यूज किया है गोस्ता के रसूल का काम किया है और उन्होंने गोस्ता की क अगरी नींदा कर रहे है किस अवरत की जिसको इतने इसने यह बोला है न तो मुझे पहले तो मुस्लिम समाझ इसको पताने गुसे में क्यों नहीं आ रहा है मुझे तो समझ भी नहीं आ रही कि किस रिशे उस वोरत ने अमारे नभी के लिए इतना वर्स बोल दिया उसको प्रीबीद और उसको तो मिलाब यह नहीं कि उसको जो जोई डालो उसको ऐसी सज़ा फासी के सज़ा दे दो ना अच्छा लगेगा हमको आप इस इलसिले में चौकी में लेटर दिया है फुटी चौकी में को पोटेस्ट से करें के मेंने लेटर कहीं भी नेमेन कोई मेरे लिए आपने क्योंक नीव क्या है आपके तञ्जीम की अपने मस्लें के लिए बीजी कभी मस्जिदों को लेके, कभी नकाब को लेके, अभी मुस्लमानों पर तो काफी दोसान से हो रहा है है सब कुछ, अजान को लेके बीच में हुआ था कि तीन टारीक और माइक उतार देंगे, राच ठाकरे जी ने बोला था, लेकिन माइक तो नहीं फिर उतार पाये थे, तो बीजे पी ने तो उनको छे साल के लिए लिलंबित कर दिया है पार्टी से निकाल दिया है उनको परवक्ता भी अब नहीं नहीं तो उसको पुलने का हाकी नहीं है वो हमारे नभी के बारे में क्या जानती है वो औरत क्या जानती है हमारे नभी को हमारे नभी हमारे आखरी सब्सक्राइ करें नुकूर सर्ма ने मैं सुना कि माफी मांगए माफी मंगने से क्या होता है पहले गुना करो फिर माफी मंग लो यह सा तो हरगिस नहीं होगा उसको सजा मिल नहीं चाहिए जी मेडम आगे आप क्या करेंगे अगर उनको आरेश्ट नहीं किया गया नुपूर सर्मा जो बीजेबी की परवक्ता थी अगर उसमें कोई कारोवाई नहीं होती है तो आपकी संस्ता इस सिल्सिले में और आप क्या करेंगे देखे ऐसा है समझ जी मैं काफी अभी ये मुझे थोड़ादेश की फिक्र भी हो रही है कि हमारे मुसल्मान लोगों को किया वो गया है है हमारे नभी कोन थे वो मुसलमानों को नहीं पता है क्या चलो अभी मुसल्मानों को जागने का भी साइध Allah नहीं मोखा तो अपने देश से तो दूसरे देश के लोग अच्छे हैं जो इस सीच का विरोध किया हुआ है यहां किसने विरोध किया क्यों नहीं कर रहे हो विरोध आप राजनीती चलाओ ना अभी आप तो हमारे नभी तक आ गए हो तो बर्दस नहीं होगा नहीं होगा सही दोना जाएंगे सबसे पहले में हो जाओंगी क्यों नहीं हम सांतीफुर्वक्त अथर्जाद करें और हम करें के बादे लिए आज समझी आपको बोलू के मैं नुपर सर्मा के बारे में करेंगे इतने नभी के बारे में जो बहुत गलत बयान दिया है और वे बीजेबी का हक नहीं है हमारे नभी के लिए और मैं सकत सकत कड़ी निंदा उरत की करती हूं जो इसने हमारे नभी के लिए इतना बोला हुआ है और मैं हिंदुस्तान के सभी मुस्लिम भाईबेनों को यह अपिल करती हूं कि इस पर कड़ी ध्यान दे क्योंकि एसा नहीं होता है समझी प करेंगे नुपूर सर्मा अगर अरेष्ट नहीं हुई है तो उनको औरेष्ट करें उनसों कड़ी सी कड़ी उसको सजा मिले ताके दूसरा अगर कोई तैयारी में है बोलने की तो वह एलेट हो जाए के नहीं बोलना है और सबसे पहले में यहां की गवर्मेंट को पील करती हू कि प्लीज इसके लिए कोई रोक बनाए अभी हद से हद से ज्यादा सब कुछ हो रहा है मुसलमानों पर काफी जुलम भी हो रहा है आप तो मीडिया पे देखते होंगे कि अभी मेरे कुछ देखा कि लड़के को पुलिस बाक आई था उसको बोल रही है कि दोड़ तो रास् तो हमने बात किया मेडम साइस्ता लकरावाला से इन्होंने खुल करके और कानून से मांग की कि नुपूर सर्वा जो गुस्ता के रसूल है उसको करी से करी सजा दी जाए सक सक सजा दी जाए और कम से कम फांसी की सजा दी जाए ऐसा कहना है मेडम का और इन्होंने आम मुसल में नहीं लेंगे और हमें हिंदुस्तान के कानून पर भरोसा है और गौर्मेंट सक से सक और जल्दी से जल्दी सजा दे कैमरा में साधाप के साथ अब्दुल समस्यक मुंबई